हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। आज मैं आपको करके दिखाने वाला हूं किसी भी फ़ोन को projector के साथ कनेक्ट, यानी कि फ़ोन की स्क्रीन को हम projector के साथ कैसे कनेक्ट करके स्क्रीन कास्ट कर सकते हैं वो मैं आपको बताने वाला हूं। यहां पर जो projector मैं यूज कर रहा हूं वो है WZATCO W6 Polar projector और ये इसका इंटरफेस है। दोस्तों सबसे पहले हम यहां पर ऐप्स में जाएंगे, उसके नीचे अगर हम जाएंगे तो माई ऐप में आपको मीरा कास्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस तरह के अलग-अलग projector में आपको जो है मीरा कास्ट के ऑप्शन कहीं ना कहीं होते हैं, आपको ढूंढने की ज़रूरत है। तो आप अपने projector में देख लीजिए, इस तरह का मीरा कास्ट का ऑप्शन आपको मिलना चाहिए, उसको जो है आपको क्लिक कर लेना है। एक चीज़ हमेशा याद रखिए, मीरा कास्ट करने के लिए आपको वाईफाई की ज़रूरत पड़ेगी। आपके घर में अगर वाईफाई कनेक्शन है तो अच्छी बात है, नहीं तो किसी भी फ़ोन का हॉटस्पॉट को आप जो है ऑन कर सकते हैं और उसके वाईफाई से आपको projector और आपका कोई भी मोबाइल जिसका आप स्क्रीन कास्ट करना चाहते हैं उसको कनेक्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी। दोस्तों ये मेरा फ़ोन है जिसको मैं कास्ट करने वाला हूँ अपने projector के साथ में, यानी कि कनेक्ट करने वाला हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं जाऊँगा सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आपको कनेक्शन एंड शेयरिंग का ऑप्शन मेरे इस फ़ोन में देखने को मिल रहा है। यहाँ से सबसे पहले तो हमें अपना वाईफाई जो है उसे ऑन कर लेना है, यानी कि वाईफाई से कनेक्ट कर लेना है अपने फ़ोन को उसी वाईफाई के साथ जिस पे हमारा projector कनेक्ट है। तो यहाँ पर मैं वाईफाई सबसे पहले कनेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो फ़ोन है वाईफाई के साथ कनेक्ट हो चुका है और यहाँ पर स्क्रीन कास्ट का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा। ठीक है, यहाँ पर ये देखिए ये अभी ऑफ है, इसको मुझे ऑन कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर जो है projector, यहाँ पर देख लीजिए projector का मॉडल आपको देखने को मिल रहा है। आप अगर projector में इस जगह फोकस करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर मॉडल देखने को मिल रहा है और स्क्रीन में भी मुझे ये शो हो रहा है। तो मुझे सिंपली यहाँ पर टैप कर लेना है और ये कनेक्टिंग होना चालू हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देखिए अपना फ़ोन जो है वो कास्ट हो चुका है। यहाँ देखिए, यहाँ से मैं बैक करता हूँ, आप देखिए हमारा जो मोबाइल का स्क्रीन है वो projector के साथ कनेक्ट हो चुका है। अब यहाँ से मैं अपने फ़ोन की गैलरी में कुछ भी, जो कुछ भी मैं देखना चाहूँ, चाहे वो फ़ोटो हो वीडियो हो, वो मैं देख सकता हूँ। तो दोस्तों इस तरह से जो है आप अपने फ़ोन के स्क्रीन को कास्ट कर सकते हैं और अपनी फ़ोन की गैलरी के वीडियोज़ हो, फ़ोटोज़ हो या कोई भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह हो, कुछ भी हो, आप देख सकते हैं। मगर यहाँ पर किसी भी ओटीटी प्लेटफॉर्म का कंटेंट जो है आप नहीं देख पाएंगे, जैसे कि हॉटस्टार, अमेजन प्राइम, नेटफ्लिक्स वगैरह जो के जो कंटेंट होते हैं या फिर जियो सिनेमा, इस तरह के जो कंटेंट है उसे आप अपने फ़ोन के स्क्रीन कास्ट करके नहीं देख सकते। इसके लिए दोस्तों आपको गूगल क्रोम कास्ट की जरूरत पड़ेगी, जिसे आपको अलग से परचेस करने की जरूरत पड़ेगी, या फिर आप direct Amazon Fire TV stick purchase करके किसी भी projector में यूज कर सकते, या फिर किसी भी एंड्रॉइड projector में आप अगर इंस्टॉल करेंगे तो वहाँ पर क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं आती है।
आपको किसी भी ओटीटी प्लेटफॉर्म का कंटेंट किसी भी projector में देखना है, अलग से Amazon Fire TV stick आप कनेक्ट कर लीजिए। आपका projector अगर 4K को सपोर्ट करता है HDMI के थ्रू तो भाई Amazon Fire TV stick 4K लीजिए और किसी भी ओटीटी प्लेटफॉर्म का कंटेंट 4K में एंजॉय कर सकते हैं। I hope दोस्तों ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिए, चैनल पे नए सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आज का वीडियो बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।